तो बच्चों <clears throat> आज का टॉपिक शुरू करते हैं, एपीमर और एनोमर। इनमें डिफरेंस क्या होता है, क्या टर्म है, किस लिए यूज़ होते हैं, बायोमोलिक्यूल चैप्टर में NCERT में तुम देखोगे दिया हुआ है, ठीक है। आओ देखते हैं। तो एपीमर और एनोमर, पहले तो नाम ही देख लो अच्छे से, दोनों में स्पेलिंग देख लो, आ जाओ। इसके बाद एपीमर, एपीमर में क्या कह रहा है, ये जो टर्म है ये यूज़ होता है ओपन चेन स्ट्रक्चर में। ओपन चेन स्ट्रक्चर कहाँ पे, कार्बोहाइड्रेट में। ओपन चेन स्ट्रक्चर को एक और नाम दिया जाता है फिशर प्रोजेक्शन, ठीक है ना, फिशर। ओपन चेन पे ध्यान रहे, ओपन चेन अगर रहेगा तो एपीमर देखेंगे, जबकि उसी कार्बोहाइड्रेट में अगर आप साइक्लिक स्ट्रक्चर में जाएंगे तो वहाँ पे जो टर्म यूज़ होता है साइक्लिक स्ट्रक्चर में वो एनोमर, ठीक। एनोमर किस में यूज़ होगा, साइक्लिक में। एपीमर किस में यूज़ होगा, ओपन चेन में। साइक्लिक को एक वर्ड बोला जाता है हैवर्थ प्रोजेक्शन, जबकि <clears throat> एपीमर ओपन चेन में होता है और ओपन चेन को के लिए कहा जाता है फिशर प्रोजेक्शन, ठीक। दोनों ही कार्बोहाइड्रेट में यूज़ होते हैं, ऐसा आपके NCERT बायोमोलिक्यूल में दिया है। चलिए, तो ये क्या है, यहाँ पे ग्लूकोज देखते हैं कि एग्जाम्पल्स है। ग्लूकोज है, ग्लूकोज का एक बार ओपन स्ट्रक्चर लेंगे, एक बार साइक्लिक स्ट्रक्चर लेंगे। ओपन स्ट्रक्चर लेंगे तो क्या होगा, ये फिशर प्रोजेक्शन इसे कहेंगे, ओपन चेन स्ट्रक्चर है, आप देख सकते हैं रिंग वाला स्ट्रक्चर है, साइक्लिक है तो ये साइक्लिक स्ट्रक्चर हो गया, मतलब हैवर्थ हो गया, और ये ओपन चेन है तो ये क्या हो गया, फिशर हो गया। तो ओपन चेन में चलते हैं। जैसा कि ग्लूकोज का स्ट्रक्चर आपको पता है, नहीं पता है तो बायोमोलिक्यूल चैप्टर का वीडियो देखिए, उसमें मिलेगा ग्लूकोज का स्ट्रक्चर। तो ग्लूकोज का स्ट्रक्चर है, इसमें कायरल कितने हैं, चार, टोटल चार कार्बन कायरल हैं, और टोटल कार्बन कितने हैं, सिक्स। नंबरिंग पे ध्यान दीजिएगा, नंबरिंग कहाँ की हुई है, कौन सा ओ एच किधर है, लेफ्ट राइट किधर है, ये ध्यान देना है आपको, ठीक है। तो अगर तीसरे पर ओ एच लेफ्ट है, बाकी सारे राइट हैं, तो इसको क्या कहा जाता है, ग्लूकोज, इसको ग्लूकोज कहा जाएगा। और अगर इसमें आप सेकंड वाले कार्बन को देखेंगे, सेकंड वाले को, ठीक, केवल सेकंड वाले को देखेंगे तो सेकंड को देखिए, इसमें ओ एच है राइट साइड, एच है लेफ्ट साइड, तो सेकंड वाले से ओ एच को उठा के इधर एच को रिप्लेस पलट देंगे, ऐसे पलट दीजिए, देखिए क्या ये बन रहा है, मिला ये पूरा। अगर ये बन रहा है तो ये क्योंकि ग्लूकोज था तो एक सी टू पे केवल पलटने से जो बना, जैसा कॉन्फ़िगरेशन बना फिशर का, इसी को अब कहेंगे क्या, मैनोज, ठीक है। ध्यान रहे किस पर, सी टू पर। तो जब भी एक कार्बन, छः कार्बन दिख रहे थे आपको, छः में से चार कायरल थे, चार कायरल में से केवल सी टू को पकड़े, सी टू को, सी टू पे पलट दिए कॉन्फ़िगरेशन को, ओ एच जो राइट था उसको लेफ्ट कर दिए, एच जो लेफ्ट था उसको राइट कर दिया। तो अब जो ये बना है कॉन्फ़िगरेशन, पहले ये ग्लूकोज कहलाता है, अब ये क्या कहलाता है, ऐसा स्ट्रक्चर, ऐसा अरेंजमेंट कहलाता है मैनोज। ये दोनों अलग-अलग कंपाउंड हो गए। ये दोनों अलग-अलग कंपाउंड क्योंकि केवल एक कायरल कार्बन को पलटने से बन रहे हैं, इसीलिए इन दोनों को कहा जाता है इपीमर।
ओपन चेन में हो गया। आइए <clears throat> NCERT में दिया एक और, एक और आपका दिया हुआ है इपीमर, क्या कि अगर आप ग्लूकोज को पकड़ें, ग्लूकोज में देख रहे हैं चार कायरल है, छः में से चार कायरल है, इन चारों कायरल में आप ऐसा करिए फोर्थ वाले को पकड़िए, आपकी फोर्थ वाले को, और जब फोर्थ वाले को आपने पलटा, इधर कर दिया, पलट दिया, तो ये क्या बना, देखिए ये कॉन्फ़िगरेशन कुछ आएगा, चेक कर लीजिए, मिला लीजिए। अगर ये कॉन्फ़िगरेशन आ रहा है तो आप इसको क्या कह रहे हैं, गैलेक्टोज। तो गैलेक्टोज और ग्लूकोज दोनों अलग कंपाउंड, दोनों आपस में क्या हुए, इपीमर, दोनों आपस में इपीमर हो गए, ठीक है। चलिए, तो इपीमर क्या होता है, क्लियर हुआ थोड़ा। ओपन चेन स्ट्रक्चर है, ग्लूकोज में केवल एक कायरल को पकड़े, किसको, सी टू को, पलट दिए, पलट दिए एक कॉन्फ़िगरेशन जो आया अलग कंपाउंड, उसका नाम क्या है, मैनोज। इसके बाद ग्लूकोज को ही देखे, ग्लूकोज में क्या किए, सी फोर को पलट दिए, सी फोर को पलट दिए तो ऐसा कुछ हो गया, ऐसा हो गया, तो इस कंपाउंड को कहते हैं गैलेक्टोज। ये सारे आपस में क्या है, इपीमर, क्योंकि ये ओपन चेन स्ट्रक्चर में पलटने से बनते हैं, ठीक। अब आइए ज़रा Anomers में। Anomers क्या है, एनोमर टर्म यूज़ हो रहा है साइक्लिक में, साइक्लिक को हैवर्थ भी कहते हैं, कार्बोहाइड्रेट के लिए यूज़ होता है। बताया अभी साइक्लिक स्ट्रक्चर बना दिया तो ग्लूकोज का ये साइक्लिक स्ट्रक्चर होता है। कैसे बनता है ये साइक्लिक स्ट्रक्चर, इसको जानने के लिए बायोमोलिक्यूल वाला लेक्चर देखिएगा, उसमें क्लियर होगा, ठीक है। अब इसमें देखो नंबरिंग की हुई है, one two three four five six, total छः कार्बन है, छः कार्बन है तो ये ग्लूकोज का ही स्ट्रक्चर है, तो ग्लूकोज का साइक्लिक स्ट्रक्चर है, तो इसमें देखो ये अल्फा वर्ड दिया गया और ये, ये भी ग्लूकोज है, इसको बीटा वर्ड दिया गया, ठीक है। चलो, तो अल्फा बीटा कैसे कहते हैं, कहते हैं साइक्लिक में आप एक कार्बन को पकड़िए, किसको, सी वन को। <clears throat> Cyclic में किसको पकड़िए, सी वन को। सी वन को पकड़े, इसमें देखोगे ओ एच नीचे है, जबकि यही सी वन पे अगर ओ एच को ऊपर कर दो और एच को नीचे कर दो, तब जो बनता है उसी को कहते हैं बीटा। तो ये भी ग्लूकोज है, ये भी ग्लूकोज है, ये अल्फा ग्लूकोज है, ये बीटा ग्लूकोज है। यहाँ पे एक और टर्म देख रहे होगे, लिखा होगा कि alpha plus glucopyranose, beta plus glucopyranose. Plus क्या है, प्लस मतलब डेक्स्ट्रो रोटेटरी, आइसोमेरिज्म में देखे होंगे। और ग्लूकोपायरानोज कहने का क्या मतलब होता है, इसके लिए कृपया बायोमोलिक्यूल का लेक्चर देखिए, क्लियर होगा कि क्यों इस ग्लूकोज को ग्लूकोपायरानोज कहते हैं। साइक्लिक स्ट्रक्चर में पायरानोज वर्ड यूज करते हैं, है ये सारे ही ग्लूकोज, ये दोनों और ये ग्लूकोज है, ठीक है। तो ओपन चेन में चेंज करने से बन रहा है तो इपीमर, और साइक्लिक में केवल सी वन पे, सी वन पे, बाकी सब वैसे ही रहेगा, आप देख सकते हैं बाकी सब वैसे ही, केवल सी वन पे ऊपर से नीचे ला दिए एच को, तो क्या हो गया, ग्लूकोपायरानोज बीटा बन गया। तो अल्फा बीटा आपस में एनोमर, ठीक, glucose mannose epimer, glucose galactose epimer, याद रहेगा, इसको याद कर लीजिएगा, पूछता है।